Hello friends, welcome to my channel. Friends, काफ़ी दिनों बाद मैं वीडियो लेकर आ रही हूँ क्योंकि समर का टाइम है और समर में लोग नीटिंग काफ़ी कम करते हैं, मगर ये डिज़ाइन बहुत ख़ास थी और बहुत ही यूनिक थी, तो मुझे लगा कि मुझे इसका आपके साथ शेयर करना चाहिए। ये देखिए, अभी मैंने कुछ दिन पहले आपको ये लेस बनाना बताई थी, ठीक है। तो मैं ये टॉप बना रही हूँ, टॉप कंप्लीट होते ही मैं उसको, उसका भी जो फ़ोटो है वो अपने कम्युनिटी में डालूंगी। और देखिए यहाँ पे बाजू में मैंने इसे डिज़ाइन को, एक डिज़ाइन को डाला है। बहुत ही आसान और बहुत ही खूबसूरत इसका लुक है। देखिए बाजू प्लेन बनाने के बजाय आप इस तरह से डिज़ाइन डालें। बाजू की काफ़ी वीडियोस मैंने अपलोड की हुई हैं, आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। देखिए नीचे ये लेस बनाई है, अगर आपको ये लेस बनाना है तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ जाके आप इसे चेक कर सकते हैं। और मेरे चैनल पर जाके भी आप देख सकते हैं, थंबनेल में मैंने यही फोटो लगाई है। तो अब देखिए ये इस तरह से जो डिज़ाइन है, जब हमें बाजू बनानी होती है तो हम प्लेन बनाते हैं या पूरी बाजू में डिज़ाइन डाल देते हैं, तो दोनों ही जो है बहुत पुराना फैशन है, बहुत अलग तरह से है और पहले चलता था। अब आजकल के स्टाइलिश लुक के लिए आप सिर्फ सेंटर में एक डिज़ाइन डालें, एकदम यूनिक सा पैटर्न बनेगा। कोई भी डिज़ाइन हो जिसको आप बीच में डाल सकते हो, बीच में डालें। तो देखिए मैंने डिज़ाइन बीच में डाली है, बहुत ही आसान सी डिज़ाइन है ये। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें बीच में तेरह फंदे चाहिए, तेरह फंदे चाहिए। बाकी के फंदों में आप हाफ हाफ कर लीजिए और हिसाब से डिज़ाइन डालिए। डिज़ाइन आप कोई भी डाल सकते हैं, जाली वाली कोई भी डिज़ाइन आप डाल सकते हैं या आप केबल की कोई भी डिज़ाइन डाल सकते हैं, सिर्फ सेंटर में डालें। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए देखिए यहाँ पे मैंने पच्चीस फंदे लिए हैं और देखिए यहाँ पे मैंने एक डिज़ाइन बना के रखी हुई है, ठीक है। एक डिज़ाइन मैंने बना रखी है और एक डिज़ाइन मैं और आपको बना के दिखाती हूँ। तो चलिए देखिए फर्स्ट रो है, फर्स्ट रो राइट साइड से आपको सारे फंदों को सीधा सीधा बुन लेना है। फर्स्ट रो कंप्लीट होने के बाद सेकेंड रो रॉन्ग साइड से, तो रॉन्ग साइड से हम सारे फंदों को उल्टा उल्टा बुन लेंगे। रॉन्ग साइड से सारे फंदों को आपको उल्टा उल्टा बुन लेना है। सेकेंड रो कंप्लीट हो गई, अब हम थर्ड रो पर हैं। थर्ड रो भी आपको सारे फंदों को सीधा बुन लेना है। ये देखिए थर्ड रो हमने बना कंप्लीट कर लिया। अब हम फोर्थ रो बना लेंगे। फोर्थ रो भी आपको सारे फंदों को उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। ये देखिए ये हमने चार लाइनें सीधा उल्टा बना बना ली है। अब देखिए मैंने पच्चीस फंदे डाले थे तो देखिए ये हमारा सेंटर का फंदा है, ये सेंटर का फंदा बारह फंदे इधर हैं और ये बारह फंदे इधर, ये सेंटर का फंदा है। फिर हमें यहाँ पे टोटल तेरह फंदे चाहिए, तेरह फंदे का पैटर्न है तो एक हमने ले लिया, बचे बारह, तो यहाँ पे छः फंदे चाहिए। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः ये, और फिर यहाँ भी एक दो तीन चार पाँच छः, तो इतने में हमारी डिज़ाइन होगी। अब यहाँ पे कितने बचे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः। तो अब पहले सेंटर में आप चाहें तो मार्कर भी लगा सकते हैं, मेरे पास कम फंदे तो मैं मार्कर नहीं लगा रही हूँ। यहाँ पे जितने में हमारी डिज़ाइन बनेगी उतने के बाद आप मार्कर लगा लीजिए और फिर इसे बुनेंगे। तो हम पहले छः फंदे बुनेंगे, ध्यान दीजिएगा, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, छः फंदे बुने। अब देखिए एक दो तीन चार, चार फंदों को हम एक करेंगे। देखिए इस तरह से पहले इसे थोड़ा सा फैला लेंगे, देखिए इसे थोड़ा सा हम इस तरह से लूज़ कर लेंगे और लूज़ करने के बाद हम इसे इस तरह से देखिए चार फंदों का हम एक करेंगे। देखिए ये हमने चार फंदे का एक किया, फिर उसके बाद ऊन आगे किया, पांच फंदे हम जाली डाल के बुनेंगे। देखिए एक दो तीन चार और ये पाँच, पांच फंदों में हमने पांच जाली डाली। यहाँ तीन फंदे हमने कम किए, यहाँ पे भी तीन करेंगे तो छह फंदे कम होंगे, तो छह फंदे के लिए एक फंदा और इधर करेंगे। अब देखिए यहाँ पे चार फंदे, देखिए चार फंदों को हम पीछे से, इन चारों को हमने फ्रंट साइड से बुना था, इन्हें हम बैक साइड से बुनेंगे। देखिए इस तरह से, इसे आपको थोड़ा सा देखिए ये इस तरह से बना देना है। देखिए हो गया। अब फिर बाकी बचे फंदों को आपको सीधा बुन लेना है। अब फिर आपको रॉन्ग साइड से छठी सिलाई जो है सारे फंदों को उल्टा उल्टा बुन लेना है। सिर्फ छः सिलाई का पैटर्न है। देखिए तो इसे हम उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए ये हमारी डिज़ाइन बन गई। फिर से रो फर्स्ट से आपको रिपीट करना है। और फ्रेंड्स बाजू है तो जब भी आप डिज़ाइन डालें तो दोनों साइड आप एक एक फंदा बढ़ा दें, बाजू में फंदे बढ़ाने होते हैं। ये देखिए मैंने इसमें बनाया है, मैं आपको इसको दिखाती हूँ। देखिए जहाँ पे भी मैंने डिज़ाइन डाली है वहाँ मैंने एक फंदा इंक्रीज किया है, तो इससे बराबर से हमारे फंदे बढ़ जाते हैं। और देखिए नीचे इस तरह से ये जब हम इतनी चौड़ी लेस बनाएँगे तो इसकी लेंथ कम रखेंगे। यहाँ पे टोटल मैंने तेईस डिज़ाइन बनाने के बाद आर्म होल घटाया है। देखिए इस तरह से आर्म होल भी इस तरह से ही घटाना है। तेईस डिज़ाइन मतलब लगभग लगभग बीस इंच, बीस से बाईस इंच की बुनाई की है मैंने। और अब देखिए मैं आपको इसका मेजरमेंट वैसे बता देती हूँ। यहाँ पे मैंने मैंने इसकी बुनाई मशीन से की है, तो इसीलिए यहाँ पे जो है ये मैंने उल्टे फंदे नहीं लिए हैं। अब देखिए यहाँ पे एक डिज़ाइन डाला मैंने तो एक एक फंदा इंक्रीज किया। स्टार्टिंग मैंने पचास फंदे से की है, पचास फंदे किए क्योंकि ये आ, कम से कम चौदह से पंद्रह साल की लड़की के लिए है। तो यहाँ पचास फंदे से स्टार्टिंग की। छोटे बच्चों के लिए आप छोटी लड़कियों के लिए और कम फंदों से कर सकते हैं, और बड़ा साइज चाहिए तो और बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ से पचास फंदों से मैंने स्टार्ट किया है और हर डिज़ाइन में, हर डिज़ाइन पे मैंने दोनों साइड एक एक फंदे बढ़ाए हैं। तो तेईस फंदे, तेईस डिज़ाइन मैंने फोर्टी सिक्स, छियालीस फंदे बढ़ाए हैं और छियालीस फंदों की बढ़ाने तक मेरी जो इसकी लेंथ बाजू की वो बाईस इंच तक कंप्लीट हो गई। और बाईस इंच के बाद देखिए जब बाईस इंच हो गया है तो फिर जब नेक्स्ट डिज़ाइन मैंने डाली है जब, तो नेक्स्ट डिज़ाइन में यहाँ पे पहले तीन फंदे घटाए हैं। यहाँ पे देखिए तीन, दो, फिर एक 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 करके घटाती गई। चार डिज़ाइन मैंने बनाई है, एक दो तीन चार, और चार डिज़ाइन का सारे फंदों को घटा दिया है। तो इस तरह से ये मैंने बाजू बनाई है। मेन चीज़ है इस बाजू की डिज़ाइन जो कि बहुत प्रीटी है, बहुत यूनिक है। मुझे उम्मीद है आपको डिज़ाइन पसंद आई होगी। डिज़ाइन पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल नहीं भूलिएगा कि आपको डिज़ाइन कैसी लगी। और अगर आप इसे किसी प्रोजेक्ट में डालते हैं तो आप मुझे उसकी फ़ोटो मेरे इंस्टाग्राम या मेरे फेसबुक पेज meri shaily पे भेज सकते हैं। Thanks for watching, bye bye.